यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood Studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हर इंसान चाहता है कि समय कम लगे और प्राप्ति अधिक हो जाए, कर्म करे और कर्म का फल प्रत्यक्ष हो जाए। परमात्मा से भी इंसान सिद्धि की कामना रखता है, परंतु हर सिद्धि को प्राप्त करने की एक यथार्थ विधि होती है। सिद्धि स्वरूप बनने की तमाम विधियों को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 1 अक्टूबर 75 के महावाक्यों के ऊपर, जिसका टॉपिक है एकांत, एकाग्रता और दृढ़ संकल्प से सिद्धि की प्राप्ति। भाई साहब, परमात्मा कहते हैं कि आज परमात्मा सृष्टि की सैर पर निकले। एक तो खास विदेशी बच्चों द्वारा विदेश सेवा और भिन्न-भिन्न प्रकार के कन्वर्ट हुए बच्चों को देखने के लिए सेवा केंद्र और सेवाधारी बच्चे, जिन्हों के मन में दिन रात प्रत्यक्षता का बोलबाला करने का एक ही संकल्प है, ऐसे सेवाधारी अथक लगन से दिन रात मेहनत में लगे हुए हैं। वह सब इस सैर को थोड़ा स्पष्ट करें।
बाप दादा जब बच्चों के दृश्य देखने के लिए निकलते हैं, क्योंकि निराकार और ब्रह्मा बाबा की संपूर्ण आत्मा अब ये दोनों साथ साथ हैं, तो ये बाप दादा जब बच्चों के लिए मिलने के लिए सैर पर निकलते हैं तो विश्व के कोने-कोने में विशेष करके ये महावाक्य विदेश के बच्चों को देख करके उच्चारण कर रहे हैं कि आज जब विदेश के बच्चों की तरफ सैर कर पर निकले तो कई बच्चे हैं जो अपने देवता घराने की पहली आत्माएं थी, बीच में वो कन्वर्ट हो गई, अन्य धर्मों में चली गई, कोई क्रिश्चियन में चली गई, कोई बौद्ध में चली गई। तो परमात्मा उन सबको देखते हैं कि कन्वर्ट होने के बाद फिर से अपने धर्म में जब आए तो उनकी कितनी लगन है कि हमें परमात्मा को प्रत्यक्ष करना है। खूब सेवा में लगे हुए हैं और बहुत अच्छा एक परमात्मा से मिलने का उमंग है, उत्साह है कि हम सन्मुख जा कर के मिलें।
हम्म।
तो वो सैर समाचार परमात्मा सुना रहे हैं कि विदेश के बच्चों को क्या देखा, क्या कर रहे हैं।
ऐसा परमात्मा कहते हैं कि बच्चों को देख बाप दादा हर्षित होते थे। नए नए बच्चों की फास्ट लगन की, उमंग की, मिलने अर्थ तड़पने की, पतंगे समान परमात्मा पर हाई जंप लगाने की सूरत और सीरत देखी। गुलदस्ता अच्छा था, वैरायटी फूलों की शोभा सुंदर लग रही थी। कलियां और पत्ते वैरायटी देखे, कई आत्माएं मीठे उल्हाने वाली भी देखी।
क्योंकि बहुत सुंदर गुलदस्ता कई सेवा केंद्रों पर दिखाई देता है। हर धर्म की आत्माएं जब इस क्लास में इकट्ठी होती हैं तो परमात्मा देख करके खुश होते हैं, हर्षित होते हैं कि एक ही परिवार के एक ही गुलदस्ते में कितनी वैरायटी आत्माएं हर धर्म की, हर जाति की, हर रंग की, हर भाषा की एक गुलदस्ते में आ गई। और उनके अंदर है कि मैं अभी परमात्मा जो समा है उसके ऊपर जैसे पतंगा फिदा हो जाता है, ऐसे मैं आत्मा भी उनके कार्य में फिदा होकर के, बलिहार होकर के उनकी प्रत्यक्षता के निमित्त बनूं।
जी।
तो ऐसे बच्चों का गुलदस्ता बहुत सारे सेवा केंद्रों पर अभी है। लंदन, अमेरिका, हांगकांग, कई स्थानों पर हर धर्म के बच्चे निकले हैं और उनके अंदर बड़ा उमंग है, उत्साह है कि हमें अपने जीवन से परमात्मा को प्रत्यक्ष करना है।
जी। सब परमात्मा कहते हैं कि दूसरा था चारों ओर की अज्ञानी व भक्त आत्माओं का सैर। उसमें क्या देखा? एक तरफ अनेक आत्माएं अपने शरीर निर्वाह अर्थ, जीवन के साधनों अर्थ, किसी न किसी यंत्रों द्वारा स्वयं में व्यस्त थी। साथ साथ कुछ आत्माएं विनाश अर्थ यंत्र रिफाइन करने में व्यस्त थी। दूसरी तरफ कई गृहस्थी और भक्त आत्माएं अपने जंत्र मंत्र से अपनी भावना का फल पाने के लिए व अल्पकाल की प्रत्यक्ष प्राप्ति करने के लिए अपने अपने कार्य में व्यस्त थी। इन सब में विशेष भारत और कुछ विदेश में भी सिद्धि प्राप्त करने की कामना से देवियों का विशेष आह्वान कर रही थी।
जब विश्व की परिक्रमा पर परमात्मा निकलते हैं तो बच्चों के वैरायटी दृश्य देखते हैं।
एक तरफ कई आत्माएं ऐसी हैं जो केवल शरीर निर्वाह के लिए कर्म कर रही हैं, साधन अपना रही हैं, पैसा कमा रही हैं। दूसरी तरफ वैज्ञानिक हैं, साइंस वाले हैं, वो नई नई इन्वेंशन, कई ऐसे, ऐसे साधन बना रहे हैं, कैसे इस विश्व का परिवर्तन होगा, कैसे हम और साधन नए नए खोजें जिससे दूरियां कम हो जाएं, ऐसे ऐसे साधन वैज्ञानिक तैयार कर रहे हैं। और तीसरी तरफ जो गृहस्थी हैं, जो गृहस्थ व्यवहार में रहते हैं, उनको होता है कि मैं अपने परिवार को कैसे सुखी रखूं। तो भक्ति के संस्कार होने के कारण भारतवासी जो बच्चे हैं उनके अंदर, भले वो विदेश में चले गए हैं, लेकिन फिर भी उनके अंदर भक्ति के संस्कार भरे हुए हैं और उसके लिए कुछ तंत्र मंत्र जंत्र करते रहते हैं, पूजा पाठ, कोई ना कोई विधि अपनाते हैं कि सिद्धि प्राप्त हो जाए सफलता के लिए।
जी।
और विशेष करके विधियों में भारत के अंदर जैसे दो बार नवरात्रि के त्यौहार मनाते हैं, देवियों से सिद्धि ज़्यादा प्राप्त करना चाहते हैं।
हम्म।
तो परमात्मा कहते हैं कई इस प्रकार के वैरायटी बच्चे पूरे ग्लोब में देखे बाबा ने, उनका वर्णन कर रहे हैं।
वैसा परमात्मा कहते हैं कि मेजॉरिटी सिद्धि के पीछे ज़्यादा व्यस्त थी। सिद्धि प्राप्त करने के लिए स्वयं को समर्पण करने को भी तैयार हो जाते। सिद्धि की विधि में मुख्य दो बातें करते हैं। कोई भी सिद्धि के लिए एक तो एकांत, दूसरी एकाग्रता, दोनों की विधि द्वारा सिद्धि को पाते हैं।
बहुत सारे ऐसे लोग सिद्धि के पीछे कई एकांत के स्थान ढूंढते हैं। रात भर जागरण करेंगे, शमशान में एकांत में चले जाएंगे, वहाँ बैठ कर के तपस्या करेंगे, बहुत एकाग्रचित होकर के कोई सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं। भले उनको शरीर भी खत्म करना पड़े, लेकिन कुछ न कुछ सिद्धि चाहिए। तो इसलिए परमात्मा कह रहा है कि ये विधियाँ बहुत सारे लोग अपना रहे हैं दुनिया के अंदर कि हमें कोई न कोई सिद्धि प्राप्त हो जाए, लेकिन वो सिद्धियाँ व्यक्ति को परेशान करती हैं, दुख देती हैं। जो आज कोई भी प्रकार की ऐसी सिद्धियाँ तंत्र मंत्र की प्राप्त कर लेते हैं, कुछ एक को फ़ायदा भी पहुंचाते हैं, लेकिन अधिकतर देखा जाता है ये शक्तियाँ कई बार उल्टा उनको ही नुकसान करती हैं, परेशान करती हैं।
जी।
फिर भी वो उसके पीछे लगे हुए हैं। गृहस्थ व्यवहार में भी हैं, लेकिन गृहस्थ से अलग होकर के एकांत में चले जाते और एकांत और एकाग्रता के आधार से कई सिद्धियां प्राप्त कर लेते हैं, क्योंकि उनकी मन की एकाग्रता ही संकल्प की सिद्धि दे देती है। परमात्मा कहता है ये विधियां आजकल लोग बहुत अपना रहे हैं।
वैसा परमात्मा कहते हैं कि आज बाप दादा सिद्धि स्वरूप बच्चों को चुन रहे थे।
जिन्हों के यादगार चित्रों द्वारा भी अब तक अनेकों को अनेक सिद्धियां प्राप्त हो रही हैं। उस समय सिद्धि की प्राप्ति का दृश्य देखने वाला होता है। जैसे आप लोगों को याद द्वारा अतीन्द्रिय सुख का अनुभव होता है, वैसे ही भक्तों को भी सिद्धि प्राप्त करने के समय के अल्पकाल का सुख उस समय के लिए कम अनुभव नहीं होता।
बहुत अच्छे अच्छे अनुभव करते हैं लोग मंदिरों में बैठ कर के, ऐसे एकांत के स्थान पर बैठ कर के, मूर्ति लेकर के तपस्या करते हैं, उसकी साधना करते हैं। और साधना में जब उनको कुछ अच्छे अनुभव होने लगते हैं तो बहुत खुशी होती है। तो परमात्मा कहता है आप बच्चे जो सिद्धि स्वरूप हो, जो उनको भी सिद्धि देने वाले हो, आप जब याद की विधि में बैठते हो तो आपको भी खुशी का अनुभव होता है, अतीन्द्रिय सुख का अनुभव होता है। और वो आत्माएं जब आपके चित्रों के द्वारा सिद्धि प्राप्त करती हैं तो उनको भी बहुत खुशी होती है, बहुत अच्छा लगता है कि मुझे ये प्राप्ति इस देवी से हो गई, इस देवता से हो गई।
जी।
तो वो देवी देवताओं की जड़ प्रतिमा से ही सिद्धि प्राप्त कर लेते हैं।
हम्म।
और चैतन्य में आप सब सिद्धि स्वरूप आत्माएं योग के द्वारा कुछ न कुछ प्राप्तियां कर रहे हो।
वैसे परमात्मा कहते हैं कि ऐसा सैर करने के बाद साकार स्वरूपधारी बच्चों को देखा। भक्त जिन देवियों द्वारा सिद्धि प्राप्त कर रहे हैं, वही देवियां कब स्वयं भी सिद्धि प्राप्त करने का संकल्प रख रही हैं, यह क्यों?
क्योंकि उनको उस सम्मान का, उस स्मृति में रहने का अभ्यास नहीं है, अपनी पोस्ट पोजीशन को भूले हुए हैं, पुरुषार्थ कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और कई प्रकार की ऐसी परीक्षाएं, ऐसे पेपर आते हैं जो उतना जो सम्मान रहना चाहिए, जो नशा रहना चाहिए, वो नहीं रहता। इसलिए मूर्तियों से हमारे लोगों को प्राप्ति हो रही है, लेकिन चैतन्य में हम बैठे हुए पुरुषार्थी आत्माएं उस ऊंचे नशे और सम्मान में नहीं रहती। तो परमात्मा कहता है इसको स्मृति में लाओ कि मेरी मूर्तियां, मेरी जड़ प्रतिमाएं अनेक आत्माओं को सिद्धि दे रही हैं और मैं इस पुरुषार्थी जीवन में युद्ध कर रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
तो जब हमारा सम्मान जागृत हो जाता है और जब हम परमात्मा के से कनेक्ट हो जाते हैं तो ऐसे अनुभव होता है कि जैसे बहुत सी आत्माओं को मेरी वृत्तियों से, मेरी दृष्टि से, मेरे वाइब्रेशन से सिद्धियां मिल रही हैं।
हम्म, वैसे परमात्मा कहते हैं कि चलते चलते यह संकल्प जरूर उत्पन्न होता है कि मेहनत करते हुए भी सिद्धि क्यों नहीं, समय प्रमाण संपूर्ण स्टेज की प्रत्यक्षता कम क्यों।
तो परमात्मा भी प्रश्न करते हैं, क्यों? सिद्धि स्वरूप की मुख्य बात कौन सी अपनानी पड़े? जैसे कल्प पहले पांडवों का गायन है कि सेकंड में जहां तीर लगाया वहां गंगा प्रकट हुई, अर्थात सेकंड में असंभव भी संभव प्रत्यक्ष फल के रूप में दिखाई दिया। इसको ही सिद्धि कहा जाता है।
संकल्प किया और कार्य हुआ। मना कहते हैं जब जरूरत पड़ी तो तीर लगाया और पानी की गंगा निकाल दी।
हम्म।
ये गायन है। और प्रैक्टिकल में जब हम आत्माएं कोई बहुत powerful संकल्प करती हैं तो उसी समय उसकी सिद्धि दिखाई देती, सफलता मिलती है।
जी।
लेकिन उस संपूर्ण स्वरूप में स्थित रहने के बाद जितनी एकाग्रता बढ़ती जाती है, क्योंकि कई बार हम सभी बहुत सारी सेवाओं में व्यस्त हो गए, न एकांत में जाते हैं न एकाग्रता का अभ्यास करते हैं।
हम्म।
जो विधियां हैं जो भक्ति मार्ग के अंदर अभी तक भी भक्त लोग अपना रहे हैं, कई बार ज्ञानी आत्माएं, समझदार बाबा के बच्चे सेवाओं के बीच में और एक दूसरे के हिसाब किताब चुकतू करने के बीच में इतना उलझ जाते हैं जो अपने लिए समय नहीं देते।
जी। हम्म।
कुछ समय भी अगर एकांत में चले जाएं, एक के अंत में, एकांत का अर्थ नहीं है कोई सेवाएं छोड़ दें, संगठन छोड़ दें, कोई जंगल में चले जाएं। एकांत का अर्थ है एक के याद के अंत में चले जाएं, एक की स्मृति में टिक जाएं। ऐसी एकांत और ऐसे मन बुद्धि की स्थिरता, एकाग्रता सब प्रकार की सिद्धियां प्राप्त करा देगी। जो संकल्प करेंगे होने लगेगा।
जी।
लेकिन इसके लिए समय चाहिए, इसके लिए कई प्रकार की बातों से हमारा वैराग्य चाहिए।
जी।
जब तक हम इन बातों में फंसे हुए हैं तब तक सिद्धियां प्राप्त नहीं हो सकती।
तो सर परमात्मा कहते हैं कि यह नहीं होता क्योंकि प्रत्यक्ष फल की प्राप्ति के लिए हर सेकंड अपनी संपूर्ण सर्वशक्ति संपन्न स्वरूप की स्मृति प्रत्यक्ष संकल्प रूप में नहीं रहती। मैं पुरुषार्थी हूँ, संपन्न हो ही जाऊंगा, होना तो ज़रूर है, नंबरवार होना ही है। हमारा काम है मेहनत करना, वह तो यथाशक्ति कर ही रहे हैं। यह हर सेकंड का संकल्प रूपी बीज सर्वशक्ति संपन्न नहीं होता है। उस समय के संकल्प में हो ही जाएगा, अर्थात भविष्य का संकल्प भरा हुआ होता है।
ये संकल्प ही वास्तव में साधारण संकल्प है।
जी।
बन जाएंगे, हो जाएंगे, पुरुषार्थी हैं, कुछ तो मेहनत करनी पड़ेगी। परमात्मा कहता है अपना संपूर्ण स्वरूप सदा इमर्ज रखो।
कि मुझे कल्प कल्प ये सिद्धियां प्राप्त हुई हैं और मैं वही सिद्धि स्वरूप आत्मा हूँ।
हम्म।
कभी भी कमज़ोर और साधारण संकल्प नहीं करेंगे, हो जाएगा, कर लेंगे, अभी तो समय है, अभी कौन बना है। कई बार ऐसे ऐसे साधारण संकल्पों में हम अपनी संपूर्णता को भूल जाते हैं।
जी।
जो हम सिद्धि स्वरूप आत्माएं हैं, हमें कभी भी साधारण संकल्प करके अपने को अलबेला नहीं बनाना है।
हम्म।
कई बार ऐसे ऐसे संकल्प ले लेते हैं, सब तो बनेंगे ही नहीं, पास तो आठ ही होंगे। ऐसे कोई संकल्प परमात्मा के महावाक्यों को सुनते सुनते अलबेले हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
परमात्मा कहता है हर एक आत्मा का अपना अपना संपूर्ण स्वरूप है और अपने पुरुषार्थ प्रमाण हर एक को संपन्न बनना ही है।
जी। हम्म।
जब बनना है तो अपने संपूर्ण स्वरूप को इमर्ज करो, स्मृति में लाओ और पुरुषार्थी स्वरूप को मर्ज कर दो।
हम्म। हम्म।
युद्ध वाला समय अभी नहीं है। जब हमारा वो संपूर्ण स्वरूप स्मृति में रहेगा तो जो संकल्प करेंगे वो सिद्ध होने लगेगा।
हम्म। हम्म। भाई साहब आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि दृढ़ संकल्प व प्रत्यक्ष फल के रस का बल भरा हुआ न होने के कारण सिद्धि भी प्रत्यक्ष नहीं, लेकिन दो घड़ी बाद, घंटे बाद या कुछ दिनों बाद भविष्य प्राप्ति हो जाती है। तो इसका कारण समझा, आपके संकल्प रूपी बीज के कारण ही प्रत्यक्ष सिद्धि नहीं होती।
अब इस कारण का निवारण तो हर एक को खुद करना होगा कि अगर वो दृढ़ संकल्प कर ले और उसको प्रत्यक्ष फल के अनुभव होने लगे, वो रस मिलने लगे, तो जो संकल्प करेगा होने लगेगा।
जी।
लेकिन वो संकल्प को इतना लूज कर देता है, अभी समय कहाँ है, अभी थोड़ी हो सकता है, तो अंत की बातें हैं।
हम्म।
परमात्मा कहता है अंत के स्वरूप को सामने इमर्ज करो। अभी ही सृष्टि का अंत या मेरा मुझ आत्मा का इस शरीर का अंत हो, तो क्या मैं इस अंतिम स्टेज को प्राप्त करके सिद्धि स्वरूप बन सकता हूँ? तो जब हम अपने संपूर्ण स्वरूप का आवाहन करते हैं और सदा उस स्मृति में रहते हैं, तो संकल्पों की दृढ़ता और प्रत्यक्ष फल का रस जिसने अनुभव कर लिया, वो समय का इंतजार नहीं करता।
हम्म।
एक घंटा, दो घंटा, चार घंटे के बाद हमारा संकल्प सिद्ध होगा।
हम्म।
जो संकल्प जिस समय उठेगा उसी समय होने लगेगा। लेकिन वो संकल्प व्यर्थ और नेगेटिव नहीं चाहिए, साधारण संकल्प नहीं चाहिए।
जी। हम्म। ऐसा परमात्मा कहते हैं कि अनेक प्रकार के साधारण संकल्प होते हैं, जैसे कि समय प्रमाण होना ही है, अभी सारे तैयार कहाँ हुए हैं, अभी तो आगे के नंबर ही तैयार नहीं हुए हैं, फाइनल तो आठ ही होने हैं। ऐसे ऐसे भविष्य नॉलेज के साधारण संकल्प आपके बीज को कमज़ोर कर देते हैं। और यही भविष्य संकल्प जो उस समय यूज़ नहीं करना चाहिए, लेकिन उस समय न सोचते हुए भी यूज़ कर लेते हो, जिस कारण प्रत्यक्ष फल भी भविष्य फल के स्वरूप में परिवर्तन हो जाता है। प्रत्यक्ष फल पाने के लिए ही संकल्प रूपी बीज को दृढ़ निश्चय रूपी जल से कि यह तो हुआ ही पड़ा है, होना ही है, इस जल से powerful बनाओ, तब ही प्रत्यक्ष सिद्धि स्वरूप हो जाएंगे।
बहुत ज़रूरी है जो संकल्प उठे उसको दृढ़ता का पानी चाहिए, क्योंकि संकल्प बीज है और अगर हमने दृढ़ संकल्प कर लिया कि करना ही है, होना ही है, तो हमारे पवित्र संकल्पों में इतनी शक्ति है कि असंभव भी संभव हो सकता है।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन प्रैक्टिकल करके देखना चाहिए। सुनना, बोलना, वर्णन करना अलग चीज़ है।
जी।
हम अपने संकल्पों में भविष्य ज्ञान को न रखें कि ऐसा होगा, इतना, इतने ही पास होंगे, सबको सिद्धि नहीं मिलेगी। ये जो साधारण संकल्प उठते हैं उनको हम ब्रेक दें कि सिद्धि स्वरूप हम ही बने थे और मुझे ही बनना है।
हम्म।
संकल्प करें और दृढ़ता का उसमें पानी दें, तो प-, वो पानी जब प्राप्त हो जाएगा तो हमारे संकल्प सिद्ध होने लगेंगे।
हम्म।
ध्यान रखना है कि कोई भी इधर उधर के संकल्प न करें।
जी।
कई बार पवित्र आत्माओं के अगर नेगेटिव और साधारण संकल्प सिद्ध होने लगे तो बहुतों का नुकसान हो सकता है, कल्याण हो सकता है।
जी। हम्म।
परमात्मा इसलिए अभी तक भी सिद्धि नहीं प्राप्त कराते, रोक देते हैं कि बच्चे कहीं ऐसे संकल्प न कर लें जो किसी का नुकसान हो जाए, किसी को बद्दुआ मिल जाए।
जी।
मान लो ये संकल्प हमने कर लिया कि ये व्यक्ति तो सुधारने वाला ही नहीं है, ये तो बदलेगा ही नहीं, ये तो बहुत कड़े संस्कार वाले, या मेरे कड़े बहुत कड़े संस्कार हैं, मैं भी बदलूंगा नहीं।
जी।
तो ये जो संकल्प सिद्ध होने लगे तो परमात्मा कहता है तुम्हारा या दूसरे का कल्याण हो जाएगा।
बिल्कुल।
इसलिए ऐसे संकल्प उत्पन्न ही नहीं करना जो दूसरों का या अपना अकल्याण हो, उस पर हमें बहुत अटेंशन देना पड़ेगा।
तो सब परमात्मा कहते हैं कि जैसे आपके यादगार चित्रों द्वारा सिद्धि प्राप्त करने वालों की विशेष दो बातों की विधि सुनाई, एकांतवासी और एकाग्रता। यही विधि कल्प पहले मौफिक साकार में अपनाऊं। एकाग्रता कम होने के कारण ही दृढ़ निश्चय की कमी होती है। एकांतवासी कम होने के कारण ही साधारण संकल्प बीज को कमजोर बना देता है। इसलिए इस विधि द्वारा सिद्धि स्वरूप बनो।
बीच बीच में हम सबको अपने लिए समय देना चाहिए।
जी।
कितनी भी सेवाएं क्यों न हो, सवेरे का समय, अमृत वेले का समय, नुमा शाम का समय, कम से कम एक घंटा तो हम अपने को दें और उसमें बिल्कुल एक के अंत में, एक की याद में खो जाएं और मन बुद्धि को बिल्कुल स्थिर कर लें।
जी। हम्म।
जो हो रहा नाटक के अंदर सब अच्छा हो रहा है, मुझे कुछ नहीं सोचना है। कई बार हम उनमें सोचने लगते हैं ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो जो एकाग्रता है, जब बाह्यमुक्ता में हम आ जाते हैं, देखते हैं, सुनते हैं, तो मन भटक जाता है। परमात्मा कहता है देखते हुए भी नहीं देखो, सुनते हुए भी नहीं सुनो। अगर कोई को अपनी एकाग्रता को बढ़ाना है तो उसको हर बात से किनारा करना ही पड़ेगा।
बिल्कुल।
जब अपने स्वस्वरूप में आत्मा स्थित हो जाएगी तब मन और बुद्धि पर कंट्रोल कर पाएगी, नहीं तो ये बहुत चंचल है, घड़ी घड़ी इधर उधर भटक जाएगा।
हम्म।
इसलिए ऐसी बातें जो मेरे काम की नहीं है वो मुझे देखनी नहीं है, सुननी नहीं है, पढ़नी नहीं है, बोलनी नहीं है।
जी।
जब इतना ध्यान होगा तब एकाग्रता का अभ्यास होगा। और एकाग्रता और एकांत, ये दो बातों को अगर हम लोग एक घंटा भी अभ्यास में लाएं तो बहुत कुछ सिद्धियां हमें प्राप्त हो सकती हैं।
हम्म।
जो संकल्प करेंगे वो पूरे हो जाएंगे।
हम्म, बहुत ही खूबसूरत विधि है। तो सब आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि शक्तियाँ अपने शक्ति स्वरूप सदा शस्त्रधारी, सदा निर्भय, सर्व आसुरी संस्कारों का संहार करने वाली तथा प्रकृति और माया जीत बनने वाली, ऐसे अपने स्वभाव में सदा स्थित रहती हैं। शक्तियों के यादगार चित्र में माया जीत की निशानी है शस्त्र और लाइट का क्राउन, और प्रकृति जीत की निशानी है शेर की सवारी। यह पशु पक्षी आदि प्रकृति की निशानी है।
जितना अपने स्वमान में हम स्थित रहते हैं कि हम विजयी आत्मा हैं, उतना ही प्रकृति और माया, ये दो ही हम सबके लिए दुश्मन हैं, हमारे सब पर वार कर रहे हैं।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं जब आप अपने देवी स्वरूप में, शक्ति स्वरूप में स्थित होंगी तो माया जीत ज्ञान और योग के अस्त्र शस्त्रों से बन जाएंगी और योग युक्त स्थिति से रह करके प्रकृति पर, इन पशु पक्षी प्राणियों पर, प्रकृति के पांचों तत्वों पर भी आपकी विजय हो जाएगी।
वैसा परमात्मा कहते हैं कि सदा सुजाग की निशानी तिलक गाया हुआ है, जो सदा परमात्मा के साथ है वह सदा विजय का तिलक अपने माथे पर लगाता रहेगा। स्मृति में रहना अर्थात तिलक लगाना, सदा यह स्मृति रहे कि मैं कल्प कल्प की विजयी हूँ, अभी की नहीं।
रोज अमृत वेले अगर यही स्मृति हम ले लें कि मैं विजयी रतन हूँ, मैंने कल्प कल्प विकारों पर और प्रकृति पर विजय प्राप्त की है।
जी।
तो ये स्मृति का तिलक जैसे मस्तक पर लगा हुआ है, तो ये स्मृति बार बार रिवाइज करेंगे तो कभी भी माया और प्रकृति से हमारी हार नहीं होगी, कभी भय नहीं लगेगा और निर्भय होकर के इन पर हम विजय प्राप्त कर लेंगे।
हम्म। जी। और इसीलिए भाई साहब परमात्मा कहते हैं कि पहले बेहोश थे, बेहोश अर्थात जिसको अपना होश नहीं, मैं हूँ कौन यह भी पता नहीं, तो बेहोश हुआ ना। अब तो सुरजीत हो, सुरजीत कभी परमात्मा को भूल नहीं सकते। यही सदा याद रखो कि मैं हूँ ही सदा विजयी। भाई साहब आज हमने विभिन्न सिद्धियाँ प्राप्त करने की विधियों को समझा। इस स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि किसी भी प्रकार की सिद्धि को प्राप्त करने की विधि है एकांत और एकाग्रता। परमात्मा ने बताया कि प्रत्यक्ष फल की प्राप्ति करने के लिए हमें हर सेकंड अपने संपूर्ण सर्वशक्ति संपन्न स्वरूप की स्मृति प्रत्यक्ष संकल्प के रूप में रखनी है और सिद्धियां प्राप्त करने के लिए हमें अपने संकल्प रूपी बीज को दृढ़ निश्चय रूपी जल से powerful बनाना है। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है अमूल्य रत्न at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और Avyakt vaani के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, सिद्धि की विधि एकांत और एकाग्रता। एकाग्रता कम होने के कारण ही दृढ़ निश्चय की कमी होती है। एकांतवासी कम होने के कारण साधारण संकल्प बीज को कमजोर बना देता है। प्रत्यक्ष फल पाने के लिए संकल्प रूपी बीज को दृढ़ निश्चय रूपी जल से powerful बनाओ। साक्षीपन बाप के साथीपन का अनुभव कराता है।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood Studio से संपर्क करें।